Hi my dear friends, पिछले लेक्चर में हमने Geometrical Constructions इस Chapter की सेकंड प्रॉपर्टी स्टडी की थी। सेकंड प्रॉपर्टी थी हमारी to construct a triangle given two sides and the angles included by them. Okay, अगर आपने मेरा वो वीडियो नहीं देखा तो फर्स्टली आप उसे देख लीजिए, उसकी लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी है। Okay, so now in this lecture we are going to solve our next practice set, that is practice set number 3. Okay, so here our first question is draw triangles with the measures given below. Okay, यहाँ पर हमें कुछ वैल्यूज दी गई है, उनसे हमें ट्रायंगल्स ड्रॉ करने हैं। Okay friends, so first question here, in triangle M A T length M A equal to 5.2 centimetre, measure angle A equal to 80 degrees and length A T equal to 6 centimetre. Okay friends, so हमें फर्स्टली यहाँ पर क्या करना है, रफ फिगर ड्रॉ करना है। ओके, रफ फिगर आप हैंड से भी ड्रॉ कर सकते हो और आपको लगे तो आप स्केल से भी ड्रॉ कर सकते हो। सो फर्स्टली हमें क्या कंसिडर करना है, big length. Okay, big length कौन सी है, लेंथ 80 एंड वो है 6 सेंटीमीटर्स की। ओके, सो बिग लेंथ हमेशा बेस पर आनी चाहिए। ओके, सो ये हो गई हमारी लेंथ 80 एंड लेंथ 80 है 6 सेंटीमीटर्स की। ओके फ्रेंड्स, देन इसके बाद measure angle A equal to 80 degrees. Okay, so हम इसे कंसिडर करते हैं एक angle, measure angle A equal to 80 degrees. Then इस पॉइंट को हम नाम देते हैं M. Okay, then M and T को हम ज्वाइन कर लेते हैं। Okay, so M A distance कितना होगा, 5.2 centimetres. Okay, so this is our rough figure. Okay friends, so हम एक्चुअल कंस्ट्रक्शन अब ड्रॉ करते हैं। सो फर्स्टली हमें यहाँ पर बेस पर लेंथ 80 ड्रॉ करनी है। सो हम फर्स्टली यहाँ पर स्केल रख देंगे। ओके, 0 से स्टार्ट करेंगे। Here 0, then here 1 2 3 4 5 6। Okay friends, so 6 centimetre तक ही हमें स्टॉप करना है। अब इन 2 पॉइंट्स को हमें जोड़ देना है।
सो ये हो गई सिक्स सेंटीमीटर्स की लाइन। लाइन का नेम क्या है, ए टी। सो इसे नाम देते हैं हम ए टी। ओके, एंड वो है सिक्स सेंटीमीटर्स की। सो यहाँ पर हम नोट कर देंगे सिक्स सेंटीमीटर्स। ओके फ्रेंड्स, अब देन इसके बाद हमें क्या करना है, फर्स्टली एंगल ड्रॉ करना है। सो हम क्या करेंगे, प्रोटेक्टर का यूज़ करेंगे इसके लिए। यहाँ पर हमें एंगल ए की वैल्यू दी गई है, सो हम पॉइंट ए पर प्रोटेक्टर रख देंगे। ओके, नोटबुक की लाइन एंड प्रोटेक्टर की लाइन पैरेलल आनी चाहिए। हमें यहाँ पर दिया गया है एंगल ए की value 80 degrees. So here 0, 10, 20, 30, 40, 50, then 60, 70 and lastly here 80। 80 पर स्टॉप करना है। ओके फ्रेंड्स, अब इस न्यू पॉइंट को ए पॉइंट के साथ हमें जोड़ देना है। So this angle is of 80 degrees. Okay, then इसके बाद क्या करना है, जो साइड बची हुई है लेफ्ट है, दैट इज लेंथ एम ए, इसे हमें ड्रॉ करना है। ओके फ्रेंड्स, तो इसके लिए हमें कंपास एंड स्केल का यूज़ करना पड़ेगा। सो हम क्या करेंगे, स्केल लेंगे एंड कंपास लेंगे। कंपास का टिप जीरो पर रखना है। अब यहाँ पर 4 देन 5, ओके 5.2 दिया गया है, means here 5.1 and here 5.2। Okay, 5 के बाद वाली सेकंड छोटी लाइन, इसकी वैल्यू होते हैं 5.2। So this is 5.2 centimetre distance. Okay friends, अब हम क्या करेंगे, पॉइंट ए पर कंपास का टिप रख देंगे, देन इस एंगल पर एक कर्व ड्रॉ करेंगे। ओके, सो ये कर्व हो गया। तो फ्रेंड्स ये डिस्टेंस होगा 5.2 सेंटीमीटर्स का एंड इस न्यू पॉइंट को हम नेम देते हैं M. Okay, because M A की हमें यहाँ पर ये वैल्यू दी गई थी, so length M A equal to 5.2 centimetre. Then इसके बाद point M and point T को हम जोड़ देंगे। ओके, बिकॉज क्या हमें यहाँ पर ट्रायंगल ड्रॉ करना था, सो इसलिए ट्रायंगल के कितने साइड्स होते हैं, थ्री साइड्स, सो इसलिए हम point M and point T को जोड़ देंगे। ओके फ्रेंड्स, सो हमारा कंस्ट्रक्शन यहाँ पर हो गया।
So we finished our first question. अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, that is question number 2। Okay friends, so question number 2 is in triangle NTS major angle T equal to 40 degrees, length NT equal to length TS equal to 5 centimetres. Okay friends, so यहाँ पर हमें क्या दिया गया है, एक एंगल की वैल्यू दी गई है एंगल टी की, एंड वो है 40 डिग्रीज। एंड यहाँ पर दो लेंथ्स हैं। ओके, प्रॉपर्टी 2 जैसे ही है ये क्वेश्चन, बट इन दोनों लेंथ्स की वैल्यू सेम दी गई है। इन दोनों लेंथ्स की वैल्यू है 5 सेंटीमीटर्स। सो आप कौन सी भी लेंथ बेस पर ले सकते हो। ओके फ्रेंड्स, सो हम फर्स्टली यहाँ पर रफ फिगर ड्रॉ करते हैं। आपको जो लगे वो लेंथ आप बेस पर ले सकते हैं, लेंथ टी एस भी ले सकते हैं और लेंथ एन टी भी ले सकते हैं। सो फर्स्टली हम यहाँ पर एन टी कंसिडर करते हैं। ओके, एंड एन टी है 5 सेंटीमीटर्स के। ओके, अब एंगल टी की वैल्यू दी गई है हमें एंड वो है 40 डिग्रीज। सो हम यहाँ पर कंसिडर करेंगे। ओके, ये 40 डिग्रीज आ सकता है। रफ फिगर में फ्रेंड्स आपको प्रोटेक्टर का यूज़ नहीं करना है। ओके, रफ फिगर में सिर्फ रफली आप हैंड से और स्केल से जैसे भी चाहे वैसे आप ड्रॉ कर सकते हो, बट कंस्ट्रक्शन में आपको प्रोटेक्टर का यूज़ करना है। ओके, सो ये एंगल हो गया 40 डिग्रीज का। देन इसके बाद length T S equal to 5 centimetre. Okay, so इस न्यू पॉइंट को हम नाम देते हैं एस। सो ये लेंथ टी एस होगी 5 सेंटीमीटर्स की, and then N N S को हम ज्वाइन कर लेंगे। सो ये हो गया हमारा triangle and it is our rough figure. Okay, so हम कंस्ट्रक्शन यहाँ पर ड्रॉ करते हैं। सो फर्स्टली हम लेंथ एन टी बेस पर ड्रॉ करते हैं। लेंथ एन टी है 5 सेंटीमीटर्स की। सो यहाँ पर है 0, then here 1 2 3 4 5। Okay, 5 तक ही हमें स्टॉप करना है बिकॉज 5 सेंटीमीटर्स हमें वैल्यू दी है। ओके, सो इन दोनों पॉइंट्स को हम ज्वाइन कर देंगे। So this is our length N T and which is of 5 centimetres. Okay, then इसके बाद हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, प्रोटेक्टर लेंगे। फर्स्टली प्रोटेक्टर को पॉइंट टी पर रख देंगे, देन 40 डिग्रीज का एक एंगल। ओके, सो यहाँ से स्टार्ट करते हैं हम 0, देन 10, 20, 30, 40। ओके, अब इस न्यू पॉइंट को एंड पॉइंट टी को हम ज्वाइन कर देते हैं।
So this is our 40 degree angle. Okay, angle T equal to 40 degrees. Okay, ये हो गया। अब लास्टली क्या करना है हमें, साइड टी एस भी ड्रॉ करनी है। सो हम क्या करेंगे इसके लिए कंपास एंड स्केल का यूज़ करेंगे। सो here compass का टिप 0 पर, then 1 2 3 4 5 centimetre. Okay, दोनों लेंथ सेम है। ओके, सो इसमें भी हमें 5 सेंटीमीटर डिस्टेंस नाप लेना है। पॉइंट टी पर हम कंपास रखेंगे, then एक कर्व एंगल पर ड्रॉ कर देंगे। ओके फ्रेंड्स, सो कर्व हो गई एंड इसे नाम देते हैं हम S. Okay, and length T S equal to 5 centimetres. Then इसके बाद point N and point S को हम ज्वाइन कर देते हैं। So friends, this is our required construction. Okay, यहाँ पर हमारा सेकंड क्वेश्चन भी खत्म हो गया। सो फ्रेंड्स, बढ़ते हैं थर्ड क्वेश्चन के लिए। थर्ड क्वेश्चन है in triangle F U N length F U equal to 5 centimetre, length U N equal to 4.6 centimetre and measure angle U equal to 110 degrees. So in two lengths and one angle का यूज़ करके हमें एक ट्रायंगल ड्रॉ करना है। सो फर्स्टली हम रफ फिगर ड्रॉ करेंगे। Okay, so firstly big side consider करनी है हमें। बिग साइड है length F U, so F U आएगी बेस पर। Okay, so length F U and वो होगी 5 सेंटीमीटर्स की। ओके फ्रेंड्स, then इसके बाद हमें यहाँ पर क्या दिया गया है, measure angle U equal to 110 degrees. So U से हम ऐसे एक एंगल कंसिडर करते हैं, इसे बोलेंगे 110 डिग्रीज का एंगल। Then इसके बाद इस पॉइंट को हम नाम देते हैं N. Okay, so then F and N को हम ज्वाइन कर लेते हैं। Okay, so here U N equal to 4.6 centimetre. So इसकी भी वैल्यू हम यहाँ पर लिख देते हैं। So friends, this is our rough figure. अब हम एक्चुअल कंस्ट्रक्शन ड्रॉ करते हैं। सो रफ फिगर के अनुसार firstly length F U draw करते हैं एंड वो है 5 सेंटीमीटर की। सो here scale रख देते हैं हम। फर्स्टली यहाँ पर है 0, then here 1 2 3 4 5, सो 5 तक ही हम स्टॉप कर देंगे। ओके, then इन दोनों पॉइंट्स को हम ज्वाइन कर देंगे। So this is our length F U and which is of 5 centimetre. Okay, then friends इसके बाद हमें प्रोटेक्टर का यूज़ करना है। प्रोटेक्टर हम पॉइंट यू पर रख देंगे because हमें मेजर एंगल यू की वैल्यू दी गई है। ओके, So 110 degrees इसकी वैल्यू है। सो ज़ीरो से हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर है zero, then ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, hundred, here hundred and ten, that is one hundred and ten. Okay, so यहाँ तक ही हमें स्टॉप करना है बिकॉज एंगल यू की वैल्यू है 110 डिग्रीज। देन इस न्यू पॉइंट को एंड यू पॉइंट को हम ज्वाइन कर देते हैं। ओके, सो ये हो गया हमारा एंगल 110 डिग्रीज का। ओके, अब क्या करना है हमें, यूएन लेंथ ड्रॉ करनी है। सो इसके लिए हम कंपास एंड स्केल का यूज़ करेंगे। सो फर्स्टली कंपास का टिप जीरो पर रखना है, then 4.6 centimetre. Okay, so here 4, okay, then 4 and 5 में जो मिडल बिग लाइन है उसे कहते हैं 4.5 एंड उसके बाद वाली जो स्मॉल लाइन है उसे कहते हैं 4.6 centimetre. So this distance is of 4.6 centimetre. So हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, पॉइंट के ऊपर कंपास का टिप रखेंगे एंड एंगल पर एक कर्व ड्रॉ करेंगे। ओके, सो कर्व ड्रॉ कर, कर दिया हमने। अब इस न्यू पॉइंट को हम नाम देते हैं N. Okay, so length U N equal to 4.6 centimetre because हमने 4.6 सेंटीमीटर डिस्टेंस अपने कंपास में नापा था एंड देन इसके बाद इस पर कर्व डाला था। सो ये डिस्टेंस इतना ये हो जाएगा 4.6 सेंटीमीटर का। ओके, देन इसके बाद हम point F and point N को ज्वाइन कर देते हैं बिकॉज हमें यहाँ पर ट्रायंगल ड्रॉ करने के लिए बोला था। Okay, so this is our required construction. Okay, so here हमारा थर्ड क्वेश्चन भी खत्म हो गया। अब बढ़ते हैं हमारे last question, that is question number 4 के लिए। ओके, और question number 4 is in triangle P R S length R S equal to 5.5 centimetre, length R P equal to 4.2 centimetre and measure angle R equal to 90 degrees. So firstly हम क्या करेंगे, बिग साइड कंसिडर करेंगे। बिग साइड है length R S, so length R S base पर आ जाएगी। Okay, then measure angle R की हमें वैल्यू दी गई है, मेजर एंगल आर है 90 डिग्रीज। सो हम आर से 90 डिग्रीज ड्रॉ करते हैं and R P equal to 4.2 centimetre. So ये जो पॉइंट आएगा इसे कहेंगे P, then P and S को हम ज्वाइन कर देंगे।
And here 90 degrees के एंगल को हम ऐसे डिनोट करते हैं, कोने में छोटा सा स्क्वायर। ओके, ये आपको ध्यान में रखना है हमेशा। Then here length P R equal to और length R P equal to 4.2 centimetres. Okay, so friends this is our rough figure. अब हम कंस्ट्रक्शन ड्रॉ करते हैं। सो फर्स्टली रफ फिगर के अनुसार हम लेंथ आर एस ड्रॉ करेंगे। सो फर्स्टली बेस पर आर एस आएगा, यहाँ पर है 0, and here 1 2 3 4 5। Okay, 5.5 centimetres है। सो 5 एंड 6 में जो मिडल बिग लाइन है उसे कहते हैं 5.5 सेंटीमीटर्स। ओके, सो यहाँ पर एक दूसरा पॉइंट आएगा। अब इन दोनों पॉइंट्स को हम ज्वाइन कर देंगे। So this is our length R S, okay, and which is of 5.5 centimetres. Then इसके बाद हमें एंगल आर ड्रॉ करना है। सो हम आर पर प्रोटेक्टर रख देंगे। देन 90 डिग्रीज का एक एंगल ड्रॉ करना है। ओके, अब इस न्यू पॉइंट को एंड पॉइंट आर को हम ज्वाइन कर देते हैं। So this is 90 degrees. Okay, 90 degrees को आप राइट एंगल भी बोल सकते हो। ओके फ्रेंड्स, अब लास्टली क्या बचा है, लेंथ आर पी और लेंथ पी आर। ओके, अब लेंथ आर पी ड्रॉ करने के लिए हमें कंपास एंड स्केल का यूज़ करना पड़ेगा फिर से।
सो यहाँ पर है firstly 0 1 2 3 4, okay, 4.2 centimetre है। सो 4 के बाद आने वाली सेकेंड स्मॉल लाइन इसे कहते हैं 4.2 centimetre.
So this distance is of 4.2 centimetres. अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, आर पॉइंट पर
इस कंपास के टिप को रखेंगे,
एंगल पर एक कर्व ड्रॉ करेंगे। ओके, सो एक कर्व हो गया। अब यहाँ पर हमें एक न्यू पॉइंट मिला, इसे नाम देते हैं हम P। Okay, so this length is of 4.2 centimetres. Okay friends, then इसके बाद point P and point S को हम ज्वाइन कर लेते हैं। So friends, this is our required triangle. Okay, so thanks for watching my video. So bye and have a nice day.